हाय फ्रेंड्स, मैं रितु नागपाल। देखिए आज आपके लिए जो है XXL size का मेजरमेंट, क्योंकि काफ़ी फरमाइशें आ रही हैं कि डबल एक्सएल साइज़ जो होता है उसका मेजरमेंट भी बताइए। आप देखिए मैंने एक ये जो है स्वेटर बनाया है डबल एक्सएल साइज़ का है और इसमें मैंने ये जो डिज़ाइन डाला है ये ऑलरेडी मेरे चैनल पे दोनों designs है कि आप ये डिज़ाइन किस तरीके से बना सकते हैं। आप इसका मैं मेजरमेंट आपको स्टिचेस के साथ दे देती हूँ।
चलिए अब आ जाते हैं इसके मेजरमेंट पार्ट पे। ये तो मैंने आपको दिखा दिया किस तरीके इसका इसका जो है लुक आ रहा है। अब इसके मेजरमेंट पार्ट पे आ जाते हैं। सबसे पहले बैक साइड से शुरू करते हैं। अब बैक साइड में आप ये देखेंगे, थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे रिटर्न में बता देती हूँ। आप बैक साइड जो है इसकी 132 स्टिचेस डाले हैं मैंने और 132 स्टिचेस डालने के बाद इस तरीके का ये मैंने जस्ट चार लाइंस का बॉर्डर बनाया और उसके बाद ये डाला है डिज़ाइन और उसके बाद ये डिज़ाइन डाला है। ये दोनों डिज़ाइन मेरे चैनल पे ऑलरेडी है। अब 132 डालने के बाद ये सब करने के बाद मैंने इसको जो है बॉर्डर से लेकर आर्म होल तक इसकी जो लेंथ है वो 16 इंचेस है और आर्म होल से लेकर शोल्डर तक इसकी 10 इंचेस है। अब देखिए आर्म होल पे जब आप आ जाते हैं तो आर्म होल की जो कटिंग है वो कैसे करनी है। आर्म होल की कटिंग आपने बैक साइड थोड़ा सा मैंने डिफरेंट किया है कि बैक में थोड़ा सा कम किया है, फ्रंट में ज़्यादा किया है, तो उसे मैं आपको बता देती हूँ। बैक साइड में मैंने five four three two one करके किया है, तो ये आपके इस तरीके से बैक साइड में किया है। अब उसके बाद करने के बाद मैंने 10 इंचेस बनाए हैं। अब जस्ट ऊपर ऊपर जो चार लाइन से पहले जैसे मैं कटिंग बताती हूँ वैसे ही मैंने इसमें की है बैक साइड पे। तो चार लाइन से पहले मैंने शोल्डर पे 30 और 30 फंदे रखे और बाकी फंदे मैंने इसके सेंटर में जो है बंद कर दिए और सेंटर में जो है मैंने 42 स्टिचेस बंद किए हैं बैक साइड में, जस्ट चार लाइन पहले। अब आ जाते हैं इसके फ्रंट साइड पे। अब देखिए फ्रंट साइड जो है मैंने ऑब्वियसली हमने आधा आधा करना होता है जो बैक, क्योंकि Cardigan बनाया है तो बैक और फ्रंट का आधा आधा होता है। 132 स्टिचेस का जो फ्रंट में है आपने जब आधा करेंगे वो होता है 66 स्टिचेस। 66 प्लस पट्टी के फंदे मैंने 12 रखे हैं, तो ये आपके 78 स्टिचेस आ जाते हैं। ये देखेंगे आप, ये ये पट्टी के 12 रखे हैं। यहाँ पे मैंने आप देखेंगे जिस तरीके से पट्टी कैसे स्मूथली ऐसे बनती है वो मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी डाला हुआ है, आप उसे देखकर कर सकते हैं। और यहाँ भी एक देखेंगे आप, ये मैंने फंदा उतारा है। अब आपने जब ये डाला और उसी तरीके से सेम आपने इस तरीके से बनाया है, ये चार लाइंस की है सीधे की, उसके बाद ये बनाया और फिर ये बनाया। अब इसकी भी जो लेंथ है बॉर्डर से लेकर आर्म होल तक वो 16 इंचेस रखी है। और आर्म होल के बाद आर्म होल की कटिंग बता देती हूँ क्योंकि इसकी कटिंग बैक से थोड़ी अलग है। आर्म होल की कटिंग जो है फ्रंट साइड में five four three three two one ऐसे करके मैंने जो है इसकी फ्रंट की कटिंग की है। तो ये आपके 18 फंदे हो जाते हैं। अब आर्म होल की कटिंग करने के बाद जो है मैंने इसे 6.5 इंचेस बनाने के बाद नेक की कटिंग की है। अब नेक की कटिंग देखिएगा किस तरीके से की है। नेक की कटिंग मैंने जो है मेरे पास शोल्डर में तीस तीस फंदे रखने हैं, साठ फंदे हो गए। और नेक की कटिंग मैंने तीस फंदों की की है तो कैसे की है देखिए, पट्टी के फंदे बारह जो हम किसी में उतारेंगे, उसके बाद आठ, पाँच, तीन, दो, ये आपके थर्टी स्टिचेस हो जाते हैं देखिए। और दोनों शोल्डर्स पे भी मैंने थर्टी थर्टी रखे हैं स्टिचेस। अब इसके बाद जब ये नेक की कटिंग कर ली, इसके बाद 10 इंच तक जितना, जितने में आपका 10 इंच हो जाता है वहाँ तक मैंने इसे बना के छोड़ दिया। अब इसकी जो नेक की बात करते हैं, क्योंकि पहले फ्रंट एंड बैक ही ख़त्म कर लेते हैं। अब जो बॉर्डर उठाया है, स्टिचेस उठाए हैं, मैंने इसमें 126 स्टिचेस उठाए हैं और उसके बाद एक 10-12 लाइंस का, हार्डली 12 लाइंस का बॉर्डर है सीधे सीधे का, और उसके बाद उसे बंद कर दिया। तो ये आ जाता है फ्रंट एंड बैक। अब आ जाती है बारी इसकी बाजू की। अब देखिए बाजू में जो है मैंने, आप यहाँ पे देखेंगे बाजू है, बाजू में 46 स्टिचेस से शुरुआत की है। चार लाइंस इसके डाले, फिर ये डिज़ाइन डाला और उसके बाद ये वाला डिज़ाइन डाला देखेंगे। अब जैसे बाजू आप बनाते हैं हर फिफ्थ लाइन में सीधी, फिफ्थ लाइन में सीधी लाइन में दोनों तरफ एक एक फंदा बढ़ाते हुए जाते हैं, उसी तरीके से आप ये देखेंगे बढ़ाते हुए गई हूँ ऊपर तक। अब ऊपर जो है इसमें मैंने 16 इंचेस इसकी भी लेंथ आर्म होल तक की जो है 16 इंचेस रखी है। अब आर्म होल पे मेरे पास 100 स्टिचेस हो गए। अब यहाँ आर्म होल की कटिंग कैसे करेंगे? आर्म होल की कटिंग जो है आपने पाँच, चार, तीन, तीन, दो, ऐसे किया। उसके बाद वन इंटू फिफ्टीन यानी कि एक एक फंदा पंद्रह बार दोनों तरफ से घटाना है। और उसके बाद जितने भी आपके पास फंदे रह गए उसको मैंने तीन तीन करके बंद किया और ऊपर आठ फंदे रहने पर उसे एक लाइन में बंद कर दिया। तो इस तरीके से आप ये देखेंगे बाजू भी बनाई एंड देन फिर हमने उसे जो है आपस में जोड़ दिया। तो आप ये देखेंगे, देखिए इसकी गले की कटिंग देखिए कितनी बढ़िया तरीके से आ रखी है, बैक की देखिएगा आप ऐसे। तो इस तरीके से मैंने ये स्वेटर जो है तैयार कर लिया है। थोड़ा सा ये बता दूं कि ये जिनके लिए भी है उनकी जो हिप साइज़ है फिफ्टी टू इंचेस है और बस्ट साइज़ फोर्टी टू है। तो मैंने जो नीचे का हिस्सा है वो फिफ्टी टू नहीं हिप बनाया, फिफ्टी बनाया है। वो सिर्फ इसीलिए बनाया क्योंकि हमारा जो स्वेटर्स ऊन होती है इलास्टिक लिए हुए होती है, तो ये अपनी बॉडी की शेप जब आप इसे पहनते हो तो ये बॉडी की शेप ले लेती है और हल्की सी खुल जाती है। तो इस चक्कर में मैंने इसे जब भी मैं स्वेटर्स बनाती हूँ थोड़े से हल्के से कम उसके बनाती हूँ ताकि जो एग्जैक्ट साइज़ है उससे एक या दो इंच आप कम बनाइएगा। बस साइज़ 42 है। तो अब जिनका भी जो है ये इस तरीके का XXL size के लिए बनाना होगा, क्योंकि काफ़ी फरमाइश हो रही थी, काफ़ी टाइम से लोग बोल रहे थे कि आप XXL size का किस तरीके से स्टिचेस और मेजरमेंट और कितना होता है। अब ये बता दूं कि ये टोटल जो आपकी इसकी लेंथ है वो 26 इंच है इस स्वेटर की टोटल लेंथ। तो लेकिन आ, कोई लंबा होता है कोई छोटा होता है, वो लेंथ आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा जब भी इसे बनाइएगा। तो चलिए फिर बनाइए और शेयर ज़रूर कीजिएगा सबके साथ। Thank you.